हेलो दोस्तों, इस बार बता हम लोग Interior में सीलिंग लाइट और हैंगिंग लाइट में लाइटिंग कैसे कर सकते हैं, यानी कि इसके ऊपर लाइटिंग का सोर्स कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इस तरह के टेबल के ऊपर इस तरह के सोर्सेस कैसे अप्लाई कर सकते हैं और विंडो की तरफ से आने वाली लाइट इस तरह की कैसे बना सकते हैं, इस तरह का पूरा पूरा लाइट सेटअप कैसे क्रिएट कर सकते हैं और साथ में LightMix को भी साथ में कैसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ये जानना है तो ये वीडियो देखते रहिए और सीखते रहिए। ओके, तो फिर ठीक है, अभी यहाँ पर आप देख सकते हो मैं अपनी सीन में आ गया हूँ। ये एक बेडरूम है, इसके अंदर आपको दिखा दूँ, यहाँ पर मैं कोई भी लाइट अभी इसमें डाला नहीं हूँ, विदाउट लाइट है ये, ना ही कोई लाइट है, कहीं से भी कोई लाइट सोर्स कहीं से भी दिख रहा नहीं है। बाकी हम लोग इसके अंदर लाइटिंग ऐड करेंगे और लाइटिंग कैसे ऐड करेंगे, क्या-क्या लाइटिंग ऐड करेंगे, क्या-क्या सोर्सेस है लाइटिंग के इसके अंदर, इस Interior के अंदर कौन-कौन से जगह पे हम लोग लाइटिंग ऐड कर सकते हैं इस तरह के Interior सीन में, तो वो हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हो ये बेडरूम है, इसके पीछे का ये भी सर्कल है, इधर पे भी एक छोटा सा एक लाइट के जैसा कुछ चीज़ें रखी हुई है, लाइट जैसी लग रही है, मैं पता नहीं वो लाइट है क्या नहीं, ये लाइट हो सकती है, हैंगिंग लाइट है, ये सब में आ रहा है, ये हैंगिंग लाइट है। और विंडो की तरफ से हम लोग एक लाइटिंग दे सकते हैं, जो विंडो लाइटिंग तो करते हैं। तो इधर पे आप देख सकते हो ये पूरा पूरा सीन आप देखोगे कि यहाँ पर मेरा ये सामने वाला गायब है, जो ये नहीं कि मैंने गायब करके रखा आप भी गायब करके रखो, ऐसा ज़रूरी नहीं है, आपके ऊपर है, आपको गायब करके चाहिए या गायब कर लो, नहीं करना है तो नहीं करो, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। मगर आप अगर इतना चीज़ गायब कर रहे हो तो आप इधर पे बैक, ये देखो, देख सकते हो ये मेरा गायब भी नहीं है, ठीक है, ठीक है। अभी मैं आगे अपने सीन में, आप यहाँ पर देख सकते हो कि इसके अंदर सारे सारे सीन में किसके अंदर भी लाइट नहीं है, कहीं पे भी कुछ भी नहीं है। यहाँ पर मैं हम लोग अप्लाई करेंगे अपनी लाइटिंग ऐड करेंगे यहाँ पर इस सीन में। इस सीन में आपको दिखाओ ये सीन है कैसा, आपको पूरा पूरा दिखा देता हूँ। ये सीन में आपको दिखा देता हूँ पूरा पूरा जो वॉल है, आप बोलोगे इस तरह से गायब के, इसके ऊपर मैंने अलग से वीडियो बना चुका हूँ ये गायब कैसे होता है वॉल। जहाँ जहाँ मैं देखो रोटेट कर रहा हूँ, बाकी देखो वॉल है वहाँ पर, वॉल है मगर पतला सा वॉल है, जो हम लोग के लिए इंपॉर्टेंट है कि वॉल होना चाहिए हर एक कमरे में, वो वॉल होना ज़रूरी है। देखो यहाँ पर भी वॉल है, ये वॉल है पूरी तरह, जब मैं अंदर जाऊँगा तो आपको पूरी तरह पता चलेगा कि पूरी तरह से एक वॉल है अंदर की तरफ से, ठीक है। ऐसा नहीं कि गायब है सामने की तरफ से, पूरी तरह से वॉल है, पैक है। बाकी इधर पे वर्किंग करने के लिए प्रॉब्लम ना हो अपने को, इसके लिए इस तरह से। मगर जाके ये हम लोग को सिर्फ व्यू पोर्ट में ऐसा दिखता है, हम लोग को रेंडर में ये ऐसा दिखने वाला नहीं है, हम लोग को ये व्यू पोर्ट में दिखने वाला है, ये समझे। व्यू पोर्ट में आपको ध्यान देना है, व्यू पोर्ट में हम लोग को ऐसा दिखता है। अगर हम लोग को रेंडर में भी ऐसा देखना है तो उसके लिए हम लोग को इसका ब्लैक फेसिंग वो सब वो सब बंद करना पड़ेगा, ठीक है। तो वो सब सारी चीज़ें होती हैं। बाकी ये कैसे करते हैं हम लोग, ये वॉल को कैसे गायब करते हैं, इसके ऊपर मैंने अलग से वीडियो बना चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन में या फिर आई बटन में मैं इधर पे लिंक दे दूंगा, यहाँ पर क्लिक करके आप देख सकते हो, ठीक है। तो अभी आगे चलता है।
अभी यहाँ पर तो आप समझ गए होगे तो इसके अंदर कोई लाइट तो है नहीं इस सीन में जो मैंने दिखा दिया था आपको। तो अभी यहाँ पर हम लोग कैसे कैसे लाइट को ऐड करें देखते हैं। तो सबसे पहले एक हम लोग विंडो की तरफ से एक लाइट को सोर्स को दे देते हैं ताकि वो हम लोग के लिए ईजी पड़ जाए, ताकि हम लोग को एक प्रॉपरली एक लाइट सोर्स मिल जाए बाहर से। तो हम लोग के पास एक है, मतलब हम लोग लाइट बंद कर दिया, हम लोग ने ये हैंगिंग लाइट बंद कर दिया, हम लोग ने इसको ही बंद कर दिया, इस वाली लाइट को ही बंद कर दिया, तो जो हम लोग का ऊपर का लाइट भी बंद कर दिया। मगर जो हम लोग का विंडो की तरफ से जो लाइट आती है वो कैसा आ रहा है, प्रॉपर आ रहा है कि नहीं, वो हम लोग को सबसे पहले चेक कर लेना है। तो चेक करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, एक विंडो लाइटिंग करेंगे। विंडो लाइटिंग कैसे कर सकते हैं, मैंने बहुत सारी वीडियो में बताया हूँ, इसके अंदर फिर से बता रहा हूँ थोड़ा बहुत, तो फटाफट करेंगे इधर पे, क्योंकि ज़्यादा बड़ा वीडियो बनाते हैं तुम लोग देखते नहीं हो, बहुत सारे लोग स्किप कर देते हो, ये पता है। तो क्योंकि मुझे पता चलता है भाई यूट्यूब पे कुछ डिटेल में पता चल जाता है कि आप लोग कितना वीडियो देख रहे हो, कितना स्किप कर रहे हो, कितना भगा के देख रहे हो, I don't know. तो इसलिए मैं सब कुछ चीज़ें फटाफट करने वाला हूँ अभी। अगर डिटेल में जानना है कि ये विंडो लाइटिंग कैसे होती है, उसके ऊपर अलग से वीडियो मैं बना चुका हूँ। तो मैं इधर फटाफट मैं इधर क्रिएट करके आपको दिखाता हूँ। इधर मेरे पास कैमरा नहीं है, कैमरा को मैं ऐड कर लेता हूँ। कैमरा मैं यूज़ करूँगा vray कैमरा, तो vray कैमरा ऐड कर लेते हैं। एंड सी vray कैमरा ऐड हो चुका है यहाँ पर इस सीन में। इधर भी हम लोग इसको रेंडर करके देखते हैं कैसा ये दिख रहा है, शो हो रहा है। मैं इधर पे कुछ भी ज़्यादा सेटिंग नहीं किया और सब कुछ डिफ़ॉल्ट डिफ़ॉल्ट ही रखा हुआ है फिलहाल, यानी कि डायरेक्टली मैंने ऐड कर लिया सारी चीज़ें। अभी इधर बीच में वॉल्स आ रही है, वॉल्स हम लोग को दिख रही नहीं है, तो मैं इधर पे वॉल्स को क्लिपिंग कर लूँगा। वॉल्स है इधर पे, तो क्लिपिंग ट्राई कर देते हैं। अभी रेंडर करके देखते हैं। अभी हमारा देख सकते हो विंडो की तरफ से लाइटिंग आ रही है, विंडो की तरफ से इधर पे शेडो भी आ रहा है, जो सन का शेडो हम लोगों ने डाला था काफ़ी हद तक इक्वल आ रहा है। मगर अभी यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने कोई भी चेंजेस नहीं किया वो लाइटिंग में, सब डिफ़ॉल्ट रखा हूँ, कोई भी एक्स्ट्रा चेंजेस नहीं किया हूँ। बाकी मेरे क्या मॉडल अच्छी क्वालिटी के इसलिए इस, इस तरह से दिख रहा है। इसलिए मैं बोलता हूँ आप अच्छी क्वालिटी के मॉडल यूज़ करो तो उसमें कर क्या है कि आपका लुक अच्छा दिखेगा। और लो क्वालिटी के मॉडल यूज़ करो तो लो क्वालिटी के लो क्वालिटी ही दिखने वाली है, ठीक है। लाइटिंग आपके कैसे भी रहती है, आपके मॉडल अच्छे ही दिखते हैं, ठीक है। तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि अच्छी क्वालिटी मॉडल यूज़ किया करो। अभी इधर पे आ, लाइटिंग को ऐड करेंगे हम लोग, यहाँ पर इसके ऊपर लाइटिंग ऐड करेंगे, इसके ऊपर लाइटिंग है, बाकी तो ये तो हमारा लाइटिंग होगा। ऊपर वाला हम लोग पहले इसको कर लेते हैं ताकि इधर से भी हमारी नीचे की तरफ लाइटिंग आती रहे। तो बाकी तो विंडो से हमारी लाइटिंग तो आ रही है, बाकी हमें अभी अपने सीलिंग को लाइटिंग कर रहा है, तो सीलिंग को लाइटिंग करते हैं, ठीक है। इस सीलिंग को मैंने एक्सट्रैक्ट कर लिया, यहाँ पर आप देख सकते हो सीलिंग को एक्सट्रैक्ट करने पर आपको दिखता है इस तरह का ये शेप, ये शेप जैसा दिख रहा है आपको, ऐसा ये शेप है, ठीक है। इस शेप के अंदर आपको ये शेप अलग से दिख रहा है, तो या फिर हम लोग के पास ये शेप अलग से नहीं होता तो हम लोग को अलग से बनाना पड़ता, तो क्रिएट करना पड़ता। अभी मैं क्या करूँगा, इसी शेप को कर लूँगा कॉपी, कॉपी करके ले लूँगा इस कॉपी करके ले लिया। अभी इस शेप को मैं कर देता हूँ अल्ट क्यू, अल्ट क्यू करके देखेंगे तो ये काफ़ी मोटा शेप है, इतना मोटा शेप हमें चाहिए भी नहीं, तो हम लोग कर देंगे पतला सा लाइक इस तरह से। तो इस तरह से पतला करने के बाद फिर इसको हम लोग करेंगे कन्वर्ट करेंगे किस में, लाइट में। तो लाइट में कैसे कन्वर्ट करेंगे, मैश लाइट लेंगे यहाँ से, मैश लाइट क्रिएट करेंगे एंड एक मैश लाइट यहाँ उसके मॉडिफायर में चलेंगे, मॉडिफायर में जाके ठीक मैश लाइट टिक कर लिया हमने, ये मैच लाइट बन गई है। इसको हम लोग देख सकते हैं इस तरह से ये मैच लाइट दिख रही है। अब इस पे हम लोग ने कुछ कलर दे दिया है, वाइट कलर ही रखा है और भी पतला क्या हो रहा है ना कि इसमें गैप के अंदर छुप जा रहा है वो लाइट हमारा, तो लाइट आएगा कैसे बाहर, डन। बाद में हम लोग render करके देखेंगे इसके अंदर कैसा आउटपुट आ रहा है, फिर उसके हिसाब से हम इसको कलर भी चेंजेस करेंगे। तो इसको मैं फिर से अपने vray कैमरे में जाता हूँ और render करके देखते हैं कैसा दिख रहा है। अब ये ऊपर का मैंने कर दिया वन हंड्रेड, ठीक है, वन हंड्रेड करके अभी render करते हैं इसको, तो हम लोग देखेंगे लाइट ऑलमोस्ट प्रॉपर आ रही है ऊपर की तरफ। ऊपर की हम लोग की जो ये इनडायरेक्ट लाइट है वो बननी स्टार्ट हो गई है। तो मैं डबल कर देता हूँ, टू हंड्रेड कर दूँगा एंड फिर हम लोग चेक करेंगे। लाइट भी यहाँ पर डबल हो चुकी है। इसकी लाइट की कलर को हम लोग थोड़ा सा येलो टिंज यानी कि थोड़ा सा क्रीम कलर हम लोग दे देते हैं यहाँ से, ठीक है। ये हो गया क्रीम कलर का, इधर पे लाइट ऊपर की तरफ आने लग गई। अभी हम लोग को ये छोटी छोटी जो स्पॉट लाइट्स हैं इन लोग को भी लाइट अप करना होगा। तो इसको चेंज करने काफ़ी ईजी क्या है, इसके अंदर जो अंदर का बल्ब है तो हम लोग कर सकते हैं आसानी से चेंज। तो इसके अंदर आप देख सकते हो, इसके अंदर हम लोग लाइट मटेरियल भी अप्लाई कर सकते हैं चाहिए तो। लाइट मटेरियल मीन्स कहाँ पर से मिलेगा हमें लाइट मटेरियल, इधर पे हम लोग पहले चेक करते हैं ये इसकी मटेरियल्स को। लाइट मटेरियल पहले से ऐड है और लाइट मटेरियल इधर पे ज़्यादा इफेक्टिव हो रहा नहीं है। और क्यों नहीं हो रहा है कि लाइट मटेरियल यहाँ पर शो हो रहा है मगर हम लोग को render में शो नहीं हो रहा है। या फिर इसकी लाइट को हम लोग और बढ़ा देंगे, यानी कि कितना बढ़ा सकते हैं इसकी लाइट को हम लोग बढ़ा सकते हैं, इसको थर्टी कर लेते हैं। कि मैं इधर पे नॉर्मल कैमरा नहीं, इधर vray कैमरा यूज़ कर रहा हूँ, तो थर्टी वैल्यू इसके लिए नॉर्मल होगी, ठीक है। तो थर्टी वैल्यू नॉर्मल है, तो अभी यहाँ पर को हंड्रेड कर दूँ काफ़ी और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा, लाइट अप हो जाएगा, ठीक है। हम लोग यहाँ पर आइस लाइट को क्रिएट करेंगे इसके ऊपर, तो इसके ऊपर हम लोग आइस लाइट बनाते हैं, आइस लाइट रखते हैं। अभी विथ टारगेट मिलता है, नो प्रॉब्लम, हम लोग यहाँ से लेते हैं इसको टारगेट नीचे की तरफ, फिर हम लोग इसका टारगेट निकाल देते हैं। फिर एक बार हम लोग को मिल गया ये फाइल, इसके टारगेट को मैंने निकाल दिया। फिर मैंने इसके आइस लाइट को मैं कहाँ पर रखना चाहता हूँ वहाँ पर मैं इसको अरेंज कर, फाइनली सेंटर में होना चाहिए, लेफ्ट साइड से भी देख लेते हैं, ठीक है, फाइनली ठीक है। अभी यहाँ पर हम लोग इसके ऊपर IES file अप्लाई करेंगे। IES file को मैं यहाँ पर ऐड करता हूँ। जैसे मेरे पास अलग अलग टाइप की IES लाइट है, तो मैं इसमें से ज़्यादातर मैं यूज़ करता हूँ कौन सा, मैं चौदह नंबर या तीसरे नंबर का चौदह नंबर वाला या सोलह नंबर वाला यूज़ करता हूँ। वो काफ़ी मेरे को स्ट्रिक्ट लगता है तो मैं वही यूज़ करता हूँ। तो मैं उसी को ही अप्लाई कर देता हूँ यहाँ पर। एक मैंने यहाँ पर अप्लाई किया और दूसरे वाले को भी दूसरे में अप्लाई करेंगे। Shift and press and drag को कर लेंगे स्टेंस, ताकि हम लोग एक के अंदर चेंजेस करेंगे कभी तो। तो हमारी सारी सारी लाइट जो सोर्स हो गई है यहाँ पर, तो हम लोग कैमरा एंगल में चेक करते हैं और render करके देखते हैं कि क्या इफेक्टिव हुआ है कुछ भी कि नहीं हुआ है। देखो लाइट तो आ रही है नीचे की तरफ, मगर उतनी ज़्यादा लाइट नहीं आ रही, उतनी ब्राइटअप नहीं हो रही है जितना हम लोग को लग रहा था। थोड़ा और भी लाइटिंग को और भी हम लोग बढ़ाना पड़ेगा, कि वैल्यू को और भी ऐड करनी पड़ेंगी। जो वैल्यू इसकी डिफ़ॉल्ट है उससे हम लोग को और भी इंक्रीज़ करना पड़ेगा। जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है टू फाइव डबल ज़ीरो इस IES लाइट की, तो इसकी वैल्यू को मैं करता हूँ ज़ीरो ऐड कर लेता हूँ। इधर पे ये देखो, ये लाइट तो हमको दिखाई देने लग गई है काफ़ी अच्छे से, मगर हमको ये लाइट अच्छे से नज़र नहीं आ रही है। इसके ऊपर वैल्यू मैंने ऐड कर दिया, फिर से दोबारा से मैं render करके चेक करता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो थोड़ी और भी ब्राइट अप होने लग गया है इधर पे सीन। इधर पे अभी वाइट कलर का आ रहा है फील, मुझे वाइट कलर नहीं चाहिए, थोड़ा वार्म कलर चाहिए। थोड़ा सा मुझे क्या चाहिए, थोड़ा सा येलोइश क्रीम कलर हमको मिल जाए यहाँ पर, तो वो मैं ले सकता हूँ यहाँ पर लाइक दिस। फिर render करके देखते हैं। फाइन, अभी देखते तो काफ़ी अच्छा लुक आ रहा है यहाँ पर। अभी थोड़ा सा और भी बढ़ा लेते हैं इसकी वैल्यू को, ताकि हम लोग को और भी ज़्यादा थोड़ा सा आ, बड़ा हुआ इफेक्ट दिखे, क्योंकि इधर पे क्या दिख रहा है, है बड़ा हुआ है मगर जाके उतना भी ज़्यादा नहीं बढ़ा है जितना मुझे चाहिए। तो लाइट सेलेक्ट, फिर इसकी वैल्यू को हम लोग और भी ज़्यादा इंक्रीज़ कर देंगे। इसके अंदर ज़ीरो एक और ऐड कर देता हूँ एंड फिर चेक करता हूँ कि क्या बढ़ गया है। वाह, देखो काफ़ी बड़ा हुआ दिख रहा है, इधर पे काफ़ी ब्राइट अप दिख रहा है, ताकि इधर पे लग रहा है ना कि सामने लाइट है तो थोड़ा ब्राइट अप लगना चाहिए, नहीं तो नहीं लगेगा तो फील कैसे आएगा, ठीक है। तो अभी आप बोलोगे अभी भी हम लोग को काफ़ी डार्क में पूरा सीन दिख रहा है, इतना ब्राइट अप में सीन नहीं दिख रहा है। तो अभी क्या कर सकते हैं, अभी इसके अंदर हम लोग ऐड कर सकते हैं अपने एक्सपोजर को, एक्सपोजर को बढ़ा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम लोग को डिफ़ॉल्ट डिफ़ॉल्ट तो ये मिल जाता है, इसके अंदर एस आर जी बी का एक्सपोजर को भी हम लोग बढ़ा के यहाँ पर जैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं। इधर पे बढ़ चुका है काफ़ी अच्छे से, इसका भी लाइटिंग काफ़ी अच्छे से आ रहा है और इसकी पूरी पूरी सीन के ऊपर काफ़ी मस्त लाइटिंग आ रही है और इसको होने देते हैं। और सबसे पहले तो मैं अभी इधर पे इसकी जो render सेटिंग में थोड़ी चेंजेस करने वाला हूँ। थोड़ी चेंजेस में क्या करने वाला हूँ, इसका सेटअप चेंज करने वाला हूँ। इसके अंदर मैं स्कैन लाइन में स्विच करता हूँ पहले एक बार।
फिर उसके बाद फिर से मैं vray में आता हूँ। उसके ज़रिए क्या होता है, हम लोग पूरा सेटिंग डिफ़ॉल्ट हो जाता है, यानी कि जैसा सेटिंग था डिफ़ॉल्ट हम लोग को मिलता है जब हम लोग 3dsmax ओपन करते हैं सेम वैसा सेटिंग हो जाता है। तो मैं सीधा बकेट इधर पे अप्लाई करता हूँ एंड जो है जैसा सेटिंग वैसे ही रखता हूँ, कुछ भी इसमें चेंजेस नहीं। जो भी इसमें भी अंदर भी नीचे भी अंदर भी चेंजेस है वो भी वैसे वैसे है, इसमें कुछ भी छेड़ा नहीं हूँ। ये भी जैसा डिफ़ॉल्ट है वही है, बस इधर पर डीनॉइज़र मैंने ऐड कर दिया हूँ, बाकी सब सारी चीज़ें डिफ़ॉल्ट है और कुछ नहीं किया हूँ मैंने इसमें चेंजेस। फिर अभी मैं करता हूँ render. फिर आप बोलोगे ये अभी भी डार्कनेस में देख, क्योंकि मैं अभी सेटिंग में चेंजेस किया हूँ, तो अभी फिर से मैं इसको एक्सपोजर को बढ़ाना पड़ेगा अपने अकॉर्डिंग। ये काफ़ी बेहतरीन सा लुक दिखा रहा है। ऊपर की हम लोग की सीलिंग लाइट भी काफ़ी हद तक ब्राइट अप हो गई है और इधर से बाहर से भी हमारी लाइट आ रही है, विंडो की तरफ से सनलाइट गिर रही है अपने बेड के ऊपर, अपने कुफी के ऊपर काफ़ी बेहतरीन तरीके से। इधर पे हमारा ये भी जो एरिया है इधर से भी लाइट आ रही है, इस हैंगिंग लाइट से भी काफ़ी ज़्यादा लाइट आ रही है अंदर की तरफ, ठीक है। अभी यहाँ पर तो देख सकते हो ये सब पूरा पूरा मैंने क्रिएट किया हूँ vray 5 में, मगर जरूरी नहीं कि vray 5 में मैं क्रिएट किया हूँ तो vray 4.0 में नहीं होगा, उसमें भी आप सेम टू सेम कर जैसा जैसा मैंने पैरामीटर यूज़ किया हो, कुछ नहीं, सब कुछ डिफॉल्ट डिफॉल्ट यूज़ किया हो, ज़्यादा कुछ मैंने चेंजेस मैंने किया नहीं। मैंने vray कैमरा यूज़ किया, सब डिफॉल्ट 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 डिफॉल्ट। मगर इधर पे आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, इसके अंदर सबके सब जो मटेरियल्स है मेरे, जो ये मॉडल्स आप देख सकते हो, पूरी अच्छी क्वालिटी के मॉडल्स है, अच्छी क्वालिटी के टेक्सचर के साथ बनाए हुए। अब इसके ऊपर आप लाइटिंग कैसे भी डालोगे तो वो आपको अच्छा दिखेगा ही। जैसे अंधेरे में आप किसी भी ऑब्जेक्ट को देखो, रियल लाइफ में देखो, तो आपको जो अच्छी क्वालिटी का ऑब्जेक्ट होता है तो वो अच्छा ही दिखेगा। अगर कचड़े को अंधेरे में देखोगे तो कचड़ा ही दिखेगा। बस यही सिंपल चीज़ आप ध्यान लो, ठीक है। तो अभी थोड़ा सा अगर मेरे को थोड़ा सा इसमें चेंजेस करना था तो मैं चेंजेस कर सकता था दोबारा से render करके। वो vray 5 में एक ऑप्शन ये है कि आपका render करने के बाद आप उसको दोबारा से चेंज करने के लिए आपको दोबारा से render करने की जरूरत नहीं है। आपको इधर पे अपने सोर्स वाले में जाके, अपने लाइट मिक्स में जाके, लाइट मिक्स में यहाँ पर से चेंजेस कर सकते हो। मैं मैंने इधर पे अपने लाइट मिक्स का पासेस ऐड नहीं किया हूँ, ऐड किया होता तो फिर मैं यहाँ पर से इसको चेंजेस कर सकता था, यानी कि इसके जो ये लाइट्स है और इसकी ये लाइट्स है, इसको भी चेंज कर सकता था। तो अभी मैं इसको लाइट मिक्स का पासेस भी ऐड करके इसको render करके इसको चेंजेस करके दिखाता हूँ। लाइट मिक्स का पास ले लिया यहाँ से एंड फिर से मैं दोबारा से render करूँगा। दोबारा से render हो जाने के बाद फिर हम लोग उसको चेंजेस करते हैं। मैं इसको लाइव render करता हूँ ताकि लाइव render में भी हम लोग चेंजेस कर सकते हैं। तो लाइव render होते होते हम लोग यहाँ पर चेंजेस भी कर लेंगे। तो अभी देखो यहाँ पर ये लाइव render हो रहा है और होने देते हैं, इधर पे होने देते हैं इसको नॉर्मल, ठीक है। तो अभी ये हो रहा है। तो अभी यहाँ पर देख सकते हो मेरी जो भी जितनी भी लाइट्स थी यहाँ पर से आप देख सकते हो, मैं बंद कर सकता हूँ, चालू कर सकता हूँ। यहाँ से अपनी लाइट को जो भी मेरी कोई मेरी लाइट्स हैं, जैसे कि ये एक है जो बाहर की लाइट थी, जो मेरी प्लेन लाइट थी वो मुझे यहाँ दिख रही है। सनलाइट है, देखो सनलाइट बंद चालू हो गई, ठीक है। लाइट में इसका यही फ़ायदा है। और सनलाइट बंद हो गई, सनलाइट चालू हो गई। और यहाँ से हम लोग इसको लाइव कंट्रोल कर सकते हैं। ये देखो मेरे सीलिंग का लाइट ये है, तो सीलिंग की लाइट को अगर मेरे को चाहिए था कि नहीं इतना ज़्यादा नहीं चाहिए मुझे, थोड़ा कम चाहिए था, तो इसकी मैं परसेंटेज को कम कर लेता हूँ।
ये काफ़ी ईजी कर देता है। और ये है मेरी इस साइड वाली लाइट, इसको भी मैं कंट्रोल कर लेता हूँ ताकि मेरी काफ़ी ज़्यादा बर्नआउट हो रही है उस जगह पे, तो उसको भी मैं यहाँ से कंट्रोल कर सकता हूँ। और मेरे को बढ़ा के चाहिए तो बढ़ा के, या फिर कम करके चाहिए कम करके, जैसा मुझे चाहिए। बंद रखना है बंद रख सकते हो, चालू रखना है तो चालू रख सकते हो। काफ़ी ईजी कर देता है VRAY इस जगह पे, ठीक है। हम लोग render करने के बाद भी उसको कंट्रोल कर सकते हैं लाइट मिक्स ऐड करके। तो वो हमको जो पोस्ट प्रोडक्शन वाला काम जो है वो हम लोग को यहाँ पर ईजी कर देता है VRAY। तो ये काफ़ी यूज़फुल है VRAY। अगर आप पुराना वर्जन यूज़ करते हो तो आप VRAY में स्विच कर सकते हो, और आप VRAY पे स्विच करने में काफ़ी टाइम लगेगा तो आप पुराने वर्जन में भी यही काम कर सकते हो। लाइट मिक्स आपको वहाँ पर यूज़ करने नहीं मिलेगा। आप डायरेक्टली यानी कि दोबारा render करो, render करो एक बार, फिर दोबारा render करो, फिर लाइट को चेंज करो, ये आपको करना पड़ेगा। और इसमें क्या है कि एक बार आपने लाइट मिक्स के साथ में render कर दिया without R B G B, R G B करो तो जैसा जैसा आपका है वैसे आएगा। लाइट मिक्स के पास ऐड करके करोगे वो उसमें क्या है टाइम जाता है एक्स्ट्रा, थोड़ा सा टाइम ज़्यादा है एक्स्ट्रा, मगर जाके उससे क्या है कि आपको कंट्रोल मिल जाता है। render होने के बाद आप उसको कंट्रोल कर सकते हो। ये काफ़ी ईजी कर देता है हमारे लिए। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है लाइट मिक्स को यूज़ करने का। अगर इसके ज़रिए क्या है कि हमको अपना जो पूरा पूरा लुक चेंज करने के लिए बाद में अगर render के बाद हम लोग को लगता है कि इसके लुक में थोड़ा सा और भी चेंजेस करना है, जैसे मैं यहाँ पर देखो चेंजेस कर थोड़ा सा इसका इन्वायरमेंट चेंज कर रहा हूँ, इसका सेल्फ इल्यूमिनेशन मैं बढ़ा रहा हूँ, तो यहाँ पर इसकी सेल्फ इल्यूमिनेशन भी बढ़ रहे हैं। सेल्फ इल्यूमिनेशन बोले तो क्या है, जो देखो हमने जो यहाँ पर दिया था ना लाइट मटेरियल, ये दिया था हम लोग ने, इसके ऊपर भी लाइट मटेरियल अप्लाई है यहाँ पर, तो इसके जो सेल्फ इल्यूमिनेशन है यहाँ से बढ़ा सकता है। या फिर इनको मुझे कलर चेंज करना है तो मैं यहाँ से उनके कलर भी चेंज कर सकता हूँ। देखो देखो कलर चेंज हो गया, ब्लू कलर, ब्लू कलर में हो गया, ठीक है। ये काफ़ी ईजी कर देता है लाइट मिक्स उनको कलर को भी चेंज करने में। अगर नहीं, मैं अब ब्लू कलर बेकार लग रहा है मेरे को, थोड़ा सा ऑरेंज टिंज या येलो ऑरेंज, यस, इस तरह के कुछ चीज़ है। इस तरह से हम लोग इसको ऐड कर सकते हैं अपने स्किन में। सेल्फ एनिमेशन देखो ऑरेंज जैसा हो गया अभी पूरा पूरा, ठीक है। तो ये काफ़ी ईजी कर देता है। रेस्ट यानी कि रेस्ट, रेस्ट को बढ़ाते हैं। रेस्ट में तो मेरे को कुछ एक्स्ट्रा कुछ लग रहा नहीं है तो ठीक है छोड़ो। तो अभी यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी अच्छे से हम लोग बाद में render होने के बाद भी हम लोग उसको बैलेंस कर सकते हैं, यानी कि उसकी लाइटिंग को चेंज या कम ज़्यादा कर सकते हैं जैसा हम लोग को चाहिए। तो ठीक है, तो फिर आपको समझ में आ गया कि हम लोग VRAY में क्या लाइट मिक्स का क्या यूज़ है। और साथ में मैंने इसके अंदर आपको दिखा दिया कि हम लोग Interior की लाइटिंग कैसे करते हैं, इसको अलग-अलग जो सीलिंग की लाइटिंग कैसे करते हैं, ये अलग-अलग जो लाइट सोर्स होते हैं उन लोग कैसे चमकाते हैं, और साथ में एक्सपोजर को कहाँ से ऐड करना है ये भी मैंने दिखा दिया। और इधर पे आपको एक।
लेंस इफेक्ट का मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। लेंस इफेक्ट का काफ़ी अलग से वीडियो बनने वाला है, काफ़ी स्पेशल वीडियो बनने वाला है। उसके अंदर आपको पूरा डिटेल में पता चल जाएगा कि लेंस इफेक्ट की ये सब सारी चीज़ें कैसे कैसे यूज़ होती है, क्या क्या इसका इफेक्ट का क्या यूज़फुल है क्या नहीं है, ये आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो फिर बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड को शेयर कीजिए ताकि वो भी जान सके कि हम लोग अपने Interior में लाइटिंग कैसे कर सकते हैं। अगर आप VRAY यूज़ कर रहे हो तो VRAY में हम लोग को क्या एडवांटेज मिलता है, लाइट मिक्स के ज़रिए हम लोग लाइट को बाद में render करने के बाद भी कंट्रोल कर सकते हैं। Pixie डॉट कॉम, यहाँ मिलते हैं आपको three D model, scene file, texture और tutorials. और भी यहाँ जानने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाके आप विजिट कर सकते हो। इस तरह की और भी वीडियो देखना चाहते हो आप लोग तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसके बाजू के बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।